हेलो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं आपके लिए बहुत ही easy evening snacks की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी होती है और ऊपर से तो काफ़ी ये करारी दिखती है और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट होती है और बहुत ही चटपटी यमी बनकर के तैयार होती है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। आप इसे चाय के साथ या कॉफ़ी के साथ इस बरसात के मौसम में गर्मा गर्म बना के खाइए। तो चलिए इसके लिए हम क्या-क्या ले रहे हैं वो बताते हैं। यहाँ पे मैंने चावल लिया है एक कप और इसको ना भिगो करके रख दिया है, मतलब चार पाँच घंटे के लिए इसे भिगो कर रख दिया और इसे अच्छे से छान करके ले लिया है साफ करके। और यहाँ पे चार से पाँच आलू ले लेंगे। यहाँ पे छोटे बड़े मैंने आलू लिए हैं चार, और इसे ये आलू है ना वो उबले हुए हैं और इस तरह से हम यहाँ पर बॉयल आलू लेंगे और इस तरह से काट लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए मैंने मिक्सी ले लिया है और इसे चावल जो है ना उसे दो तीन पानी से अच्छे से साफ करके धो लिया है और उसे मिक्सी में डालेंगे। और यहीं पे हम हरी मिर्ची डालेंगे तीन से चार, लहसुन की कलियां डालेंगे तीन से छः, और फिर यहीं पे डालेंगे दो इंच अदरक और धनिया पत्ता। और यहाँ पर मैंने पानी डाला है आधा कप, यानी कि दो बड़े चम्मच मैंने डाला है। उसे डाल करके हम यहाँ पर ना ज़्यादा दरदरा ना ज़्यादा पतला एकदम पीसेंगे, महीन पीसेंगे, बीच में पीसेंगे। इस तरह से देखिए चावल का बैटर है ना इस तरह से तैयार करेंगे। फिर यहाँ पर जो कटे हुए आलू लिया था ना उसको डालेंगे और उसे भी हम पीस लेंगे। उसमें मैंने पानी का यूज नहीं किया है। देखिए इस तरह से महीन उसका पेस्ट बना लिया है और इसे हम चावल के बैटर में डाल देंगे। और यहीं पे डालेंगे अब हम कटा हुआ बारीक प्याज एक, फिर यहीं पे फिर डालेंगे हम, अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ करी पत्ता और धनिया पत्ता। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी एक हरी मिर्ची एक कटी हुई, और फिर दो पिंच इसमें डालेंगे दो चुटकी साबुत जीरा, और फिर धनिया पाउडर डालेंगे टू टीस्पून। फिर यहीं पे हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून या आप वन टीस्पून भी डाल सकते हैं। गरम मसाला मैंने डाला है वन टीस्पून और चिली फ्लेक्स डाला है मैंने वन टीस्पून। आप चिली फ्लेक्स डाल भी सकते हैं और या स्किप भी कर सकते हैं। और इसे हम मिला लेंगे अच्छे से।
फिर यहाँ पर नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार। और मैंने ना इसे अच्छे से अब हाथों से मिला लेंगे और इस तरह का देखिए बैटर रहेगा हमारा पकौड़े का। और यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और इसे ना अच्छे से गर्म कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने हाथों में पानी लगा लिया है। पानी की जगह आप तेल का भी यूज़ कर सकते हैं ताकि वो उसकी जो पकौड़े की जो शेप है ना वो अच्छे से बन के आएगी, या फिर वो हाथों में ज़्यादा चिपकेंगे नहीं तो आप बार बार पानी का भी हाथों में यूज करके उसको बना सकते हैं पकौड़े। यहाँ पे मैंने राउंड शेप में पकौड़े बनाया है, आप कोई भी शेप का यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे पाँच से दस मिनट तक उलटते पलटते हुए इसे हम बनाएँगे पकौड़े को। जब तेल अच्छे से गर्म रहेगा ना तब पकौड़े चिपकेंगे नहीं कढ़ाई में, वो अच्छे से तैरेंगे। आप उसे आराम से उलटते पुलटते हुए पका सकते हैं। अगर कढ़ाई और तेल गर्म नहीं रहेंगे तो उसमें वो चिपक जाएँगे, तो इसलिए कढ़ाई को अच्छे से गर्म करके उसमें तेल डालिएगा। और इस तरह से हम तेल को सेपरेट करते हुए पकौड़े को निकाल लेंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर सेकेंड बैच भी डाल लिया है। अब इसे भी हम ऐसी पाँच से चार मिनट तक उलटते पुलटते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर पकौड़ी को छानेंगे। फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इस बरसात के मौसम में इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही यम्मी टेस्टी लगती है। और देखिए ये बन के तैयार है और इसे भी हम सेपरेट करके तेल से रख लेंगे। इस तरह से सभी को छान लेंगे। और ये देखिए कितनी ही यम्मी टेस्टी कुरकुरी दिख रही है। अब यहाँ पे चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने यहाँ पे टमाटर दो ले लिए हैं कच्चे, और फिर पाँच से छः हरी मिर्ची और धनिया पत्ता ले लिया है एक बाउल, एक छोटी बाउल। और फिर यहीं पे अदरक और लहसुन ले लिया है। यहाँ पे अदरक मैंने एक इंच लिया है और लहसुन लिया है, लहसुन की कलियाँ तीन से छः, और सभी को काट करके हम मिक्सी में पीस लेंगे। पकौड़ी के साथ ये चटनी बहुत अच्छी लगती है और ये थोड़ी सी तीखी स्पाइसी बनती है तो और भी अच्छी लगती है खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आप मिर्ची कम खाते हैं तो मिर्ची कम डालिएगा। और यहाँ पे देखिए चटनी बन के तैयार है। तब यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ पे मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। तो आप सरसों का तेल अगर आपको पसंद है तो आप इसे चटनी में डालिएगा, नहीं तो इसको स्किप कर दीजिएगा। लेकिन सरसों का तेल डालने से बहुत ही टेस्टी बनती है चटनी। इस तरह से बना करके चटनी आप गर्मा गर्म चाय के साथ पकौड़ी को सर्व करें। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया, धन्यवाद।